हल्दवानी उपकारागार में महला आयोग की एक अनोखी पहल देखने को मिल रही है जिहां हल्दवानी उपकारागार में महला कैदियों की प्रशिक्षन कारिश्चालाब शुरू हो चुकी है और यहां पर कई महला कैदियों को चूड़ी बनाने होली में प्रियोग होने वाले प्राकर्ति ग्रंग सजावटी सामान आदी बनाने का प्रशिक्षन दिया जा रहा है तो एक नज़र डालेंगे इन महला कैदियों द्वारा बनाएगे सजावटी सामान आदी पर कि दरसल आपको बता दी हलद्वानी उपकारगार में महला आयो कैदियों को हुनर्मंद बनाने में चुटा हुआ है ताकि जब भी ये कैदि जेल से छूटे तो बहार चाकर लोगों के बीच बसर और गुजर कर सके जिसे की सुरक्षा, सुधार, पुनर्वास का उदेश भी पून हो जाए और इस समय हलद्वानी जिलाकारगार में कई महला कैदियों को उनकी शम्ता के अनुसार हुनर्मंद बनाने की कवायत तेज हो गई है दरसल राच महला आयो की उपाध्यक्ष जोती मिश्वा की पहल पर पहले चरण में महला कैदियों को प्रशिक्षन दिया जा रहा है और जेल के अंदर चूड़ी बनाना और होली में प्रयोग होने बाले प्राकर्तिक रंग सजवटी सामान आदी बनाने का प्रशिक्षन चल रहा है सामाजिक कारे करता पूनम कैदियों को प्रशिक्षन दे रही है और कैदी भी काफी खुस हैं प्रेशिक्षन के बाद इन कैदीों को कच्चा सामान उपलब्द कराया जा रहा है और जो भी ये उत्पात बनाएंगी उनको विवनेसंस थाएं खरी देंगी जिसके बाद बाज़ार उपलब्द होगा और इस कारी के लिए कैदीों को महनत आना भी दिया जाएगा नमस्कार मैं हलदवानी कारागर से जैसे कि आप देख रहे हैं कि हमारे जेलर साहब हमें अच्छी फैसलिटीज दे रहे हैं हम सीख रहे हैं यहां पे कड़े बनाना पॉम-पॉम वगेरा होली के कलर्स हमें काफी अच्छी फैसलिटीज मिल रही है और ह अधिक्चक शाब ने और बहुत अच्छे से हमारे को हर चीज की फैसलिटीज मिलती है, कलर बना रहे हैं, हम यहाँ पर पॉम-पॉम्स है, काफी अच्छे काम कर रहे हैं, सिलाई है, कड़ाई है, ब्यूटिशन का भी काम कर रहे हैं, सॉफ्ट वाइज वगएरा, जैली वग है, यह हमारे घर के समागरियों से बन रहा है, जैसे वेजी टेवल्स हो गया, रोज वाटर हो गया, रोज हो गया, और रोट, हल्दी, टर्मिक, इन ही सब चीजों से बना रहे हैं, महिला आयोग की उपाद्यक, शरीमति जोती शाभ मिष्रा जी के एंजियों के द्वारा, ह जो तैयार प्रोडक्ट होगा, उसे बाहर मार्केट में वो सेल करेंगे, जिससे बन्दियों को धन उपारजन होगा और इनका जीवन अच्छा होगा.